टिकम करके राम निवास मंदिर में हुई चोरी चर्चा का विशय बनी हुई है बीती रात गंजी खाने फिल्ड के सामने प्राचिन राम निवास मंदिर के शिखर से एक कलश चोरी हो गया आपको बता दें कि इस मंदिर की उच्चाई 80 फीट से अधिक है पुलिस इस मामले में चानबीन कर रही है मंदिर के पुजारी ने बताया कि कई वर्षों से जनता यहां पुजा करने आ रही है इस कलश को देख रही है लेकिन यह कलश किस धातु का है यह बताना मुश्किल है पुलिस ने बताया कि यह कलश पीतल का था जिस पर सोने का पानी चड़ाया गया था अग्यात चोर की तलाज भी जारी है टीकम गड़ से मनोज खरे की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें